एट चैप्टर्स और फोर चैप्टर दोनों ख़त्म हो गए थे। तो अब हमारा ये लास्ट चैप्टर है Heredity एंड इवोल्यूशन, यानी कि इसमें विरासत का बात है। इवोल्यूशन इसमें कट कट किया हुआ syllabus. We have seen that reproductive process give rise to new individuals. हमें पता है कि रिप्रोडक्शन के सिस्टम से नए जीव पैदा होते हैं, दैट आर सिमिलर, जो एक जैसे होते हैं, बट सबटली डिफरेंट, परंतु थोड़े थोड़े अंतर लिए हुए होते हैं। We have discussed how some amount of variation is produced. हमने इस बात के बारे में भी चर्चा की है कि वेरिएशंस कैसे पैदा होते हैं, इवन ड्यूरिंग असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भी होते हैं, and the number of successful variations are maximized by the process of sexual reproduction. और <clears throat> जनन प्रक्रिया जो जिसमें मादा और नर दोनों के योगदान, जो दोनों का योगदान होता है, तो सफलतापूर्वक उसमें वेरिएशन आगे बढ़ती है। If we observe a field of sugar cane, अगर हम एक गन्ने के खेत में देखें, we find very little variation among the individual plants, तो पौधों में बहुत कम अंतर दिखता है। But in number of animals including human beings, परंतु जानवरों में जो अंतर है वो बहुत ज़्यादा दिखता है। विच रिप्रोड्यूस सेक्सुअली, जो कि जनन के द्वारा पैदा होते हैं। Quite distinct variations are visible among different individuals, तो बिल्कुल अलग-अलग जो बदलाव हैं वो उनमें दिखते हैं। In this chapter we shall be studying the mechanism by which variations are created. तो हम उस तकनीक के बारे में बात करेंगे जिसके साथ वेरिएशंस जो होती हैं रची रची जाती हैं एंड इनहेरिटेड, और आगे वंशानुगत रूप से आगे बढ़ती हैं। The long term consequences of the accumulation of variation are also an interesting point to be considered. ये बहुत दिलचस्प मुद्दा है, लंबे समय तक इनका आपस में इकट्ठा होना, वेरिएशंस का जमा होना और आगे बढ़ना। We shall be studying this under evolution, और ये हम एवोल्यूशन के दौरान पढ़ेंगे। Accumulation of variation during reproduction में, यानी कि जनन में वेरिएशंस का जमा होना। अक्यूमुलेशन का मतलब आगे आगे बढ़ बढ़ना। जैसे एक एग्जांपल दी हुई है, ये एक जीव है तो इसके दो जीव बने हैं, तो इनमें क्या-क्या बदलाव हैं। इसका जो टॉप है वो चेंज है और इसका बॉटम चेंज है, और इसका टॉप दोनों, इसके बाद जो सेकंड डिवाइड हुई है उसमें ये दोनों सेम है, लेकिन ये वाला जो है बिना रंग का है और ये वाला अलग रंग का है, यानी इसमें आगे आगे वेरिएशन जो है बदल गई। तो इसकी वेरिएशन जो है, इसका ये वेरिएशन हुआ था, इससे ये दोनों सेम है, और लेकिन यही वेरिएशन जो है वो आगे गई है। तो लेकिन इसका जो सेंटर वाला जो है, इसका कलर जो है वो डिफरेंट हो गया है, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस मतलब उसमें आता है। Creation of diversity over succeeding generations, आगे आगे जो जनरेशन्स आती हैं उनमें डाइवर्सिटी होती है, रचना होती है, डाइवर्सिटी के विभिन्न बदलाव आते हैं। The original organism at the top will give rise to, जैसे ये पहला जो जीव है इससे ये दो जीव जो ऐसे पैदा हुए हैं उनमें सिमिलर बॉडी डिज़ाइन उसमें है, बट विद सबटिबल डिफरेंसेस है, थोड़ा थोड़ा उसमें डिफरेंस है। तो each of them in turn will give rise to two individuals. तो उसके बाद एक हर एक का एक एक का एक का इसका ये बन गया, इसके पहले ये दो बन गए और इनके ये दो बने और इसके ये दो बने। तो इन दोनों में आपस में ऐसे थोड़ा थोड़ा डिफरेंस आता जाएगा जी, लेकिन बॉडी डिज़ाइन जो है वो सभी का सेम है। Next generation each of the four individuals in bottom row will be different from each other. तो ये चारों जो हैं आपस में एक दूसरे से बिल्कुल भिन्न है। While some of these differences will be unique, और इनके जो डिफरेंस है वो यूनिक हैं, का मतलब एक दूसरे से बिल्कुल नहीं मिलते। Others will be inherited from their respective parents, तो दूसरे जो बदलाव हैं वो उनके पेरेंट्स से आते हैं, who are different from each other, जो कि बिल्कुल एक दूसरे से भिन्न थे। Inheritance from the previous generation provides both a common basic body design. तो इनहेरिटेंस जो होती है वो पिछले जो जनरेशन से आती है वो कॉमन बेसिक बॉडी डिज़ाइन उसमें आता है। एंड सबटल चेंजेस, सबटल का मतलब होता है थोड़ा थोड़ा अंतर उसमें होता है इन इट नेक्स्ट जनरेशन तक जाते जाते। Now think about what would be happen when this new generation in this turn reproduces. तो अब हम आगे देखते हैं कि ये जो एक बार जनरेशन हो गई उसके बाद नेक्स्ट जनरेशन में जो नए जीव पैदा होंगे वो कैसे रिप्रोड्यूस होंगे। Second generation will have different differences that they inherit from the first generation. तो पहली दूसरी जनरेशन में जो उन्होंने पहली जनरेशन से बदलाव धारण किए वही आगे जाएँगे, as well as newly created differences, और उसमें नई रचना वाले डिफरेंस भी आगे बढ़ेंगे। तो इसमें ये बताया गया है would represent the situation if a single individual reproduces, यदि एक सिंगल रिप्रोड्यूसर की रिप्रोडक्शन होती है तो उसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है तो वन बैक्टीरियम जो है वो डिवाइड होता है दो रिजल्ट रिजल्टेंट बैक्टीरिया में डिवाइड होता है। The four individuals bacteria generated would be similar, जो चार जो दो से चार बनेंगे वो भी लगभग एक जैसे होंगे। There would be only very minor differences, तो उनमें बहुत थोड़ा अंतर होगा between them generated due to small Idiosyncrasies in DNA copying तो उसमें डीएनए कॉपिंग के दौरान थोड़ा थोड़ा अंतर होगा। However if sexual reproduction is involved अगर उसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन शामिल होगी even greater differences will be generated तो उसमें ज़्यादा अंतर पैदा होंगे। As we will see them when we discuss the rules of inheritance तो जब हम इसके, जो इस चैप्टर का मेन जो पॉइंट है कि रूल्स ऑफ इनहेरिटेंस जब हम पढ़ेंगे तो वो ज़्यादा अंतर पैदा होंगे। Do all these variations in species have equal chances of surviving तो ये जो वेरिएशन जब होती हैं तो क्या वो स्पीसीज जो होते हैं अलग अलग जो जीन्स वाले तो क्या उनका जो सर्वाइविंग चांस सेम होता है in the environment in when in which they find themselves जब वो अपने आप को जीवन जिंदा होते हैं तो जिसमें जिस वातावरण में अपने आप को पाते हैं, क्या उसमें वो जीवित रहते हैं या उनमें जीवन में कोई बदलाव होता है? तो ऐसा कभी कभी होता है कि जब हमारे पर्यावरण में कोई बदलाव होता है तो जीवों में भी थोड़े ऐसे बदलाव होते हैं जिनसे वो उन, उस नए वातावरण में रहने के काबिल हो जाते हैं और दूसरे जिनमें वो बदलाव नहीं होते वो मर जाते हैं। Obviously not depending on the nature of variation कैसा उसमें बदलाव हुआ डिफरेंट उसमें अलग अलग जो इंडिविजुअल्स हैं वुड हैव उनमें अलग अलग अंतर होगा। डिफरेंट काइंड्स ऑफ एडवांटेज उसके बहुत सारे अलग अलग फ़ायदे होंगे। Bacteria that can withstand heat जो ऐसे बैक्टीरिया होंगे जो बदलाव के कारण उनमें ऐसी क्षमता आ गई कि वो तापमान को सहन कर सकते हैं तो वो बच जाएँगे बेटर उसके आगे हीट वेव के दौरान ज़्यादा बच जाएँगे। As we have discussed earlier जैसा कि हमने पहले भी पढ़ा selection of variation by environmental factors तो पर्यावरण के जो तत्व हैं उनसे बचने की उनकी संभावना बढ़ जाती है। तो ऐसे फॉर्म्स होती हैं बेसिस द एवोल्यूशनरी प्रेजेंस तो उसके प्रोसेस इवोल्यूशन की जो होती है बदलाव की, बिल्कुल पूरे बदलाव की प्रोसेस होती है, वो जारी रहती है। As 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 will discuss in later section तो अलग सेक्शन में हम दोबारा इसको फिर से आगे पढ़ेंगे। अब हम क्वेश्चन करते हैं।